नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं होशियार मल अपने इस YouTube channel Hoshiyar sir की ऑनलाइन क्लास में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे विद्यार्थियों, हम बात कर रहे थे भारत के राष्ट्रीय आंदोलन की महत्वपूर्ण घटना, जो कि तृतीय चरण गांधी युग उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ सैंतालीस का जो काल भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में था, उसे गांधी युग के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि उस समय हमारे राष्ट्रीय आंदोलन की जो केंद्रीय धुरी थी वे महात्मा गांधी थे। उनके इर्द गिर्द ही हमारा राष्ट्रीय आंदोलन लड़ा जा रहा था। तो उस समय की महत्वपूर्ण घटनाओं पे हम चर्चा कर रहे थे मेरे प्यारे विद्यार्थियों। जैसा कि हमने पिछली क्लास के अंदर या ये कहो पिछले वीडियो के अंदर हमने बात की थी खिलाफत आंदोलन की, असहयोग आंदोलन की, चौरा चौरी कांड की घटना की और स्वराज्य पार्टी का गठन या स्थापना कब और किसने की, उसके बारे में हमने देखा। उसके बाद में हमने देखा गांधी जी ने उन्नीस सौ चौबीस में बेलगांव कर्नाटक कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की, प्रथम व अंतिम बार एकमात्र एकमात्र। उसके बाद में कहा जाता है कि दस मार्च उन्नीस सौ बाईस को गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया था, क्योंकि उन्होंने असंतोष भड़काने, एक प्रकार से ये मानो कि उपद्रव फैलाने के कारण ये मानो उन्हें अपराध में छह वर्ष की कैद की सजा भी दे दी गई, कैद की सजा भी दे दी गई। लेकिन स्वास्थ्य सही नहीं होने के कारण, बीमार होने के कारण गांधी जी को जल्दी ही ये मानो रिहा कर दिया जाता है। तो प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ तक की कहानी हमने देखी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की। क्लियर है? यहाँ तक समझ में आ गया होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों। आज उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हम बात करेंगे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की कुछ और महत्वपूर्ण घटनाएं, जिसमें हम बात करेंगे गांधी जी के ग्यारह सूत्री मांग, ग्यारह सूत्री मांग, दांडी मार्च या यात्रा एवं सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस इकतीस। तो प्यारे विद्यार्थियों, हम यहाँ पर एक बात और देखेंगे कि उन्नीस सौ चौबीस के बाद में देखा जाता है कि गांधी जी एक बार निष्क्रिय हो जाते हैं, क्योंकि जब उन्होंने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था तो ये मानो कि भारतीय नौजवानों में, भारतीय जनता में, भारतीय लोगों में ये बात सामने आ गई कि गांधी जी ज़्यादा अच्छा कार्य नहीं कर सकते, क्योंकि जो हमारा आंदोलन चरम सीमा पे था उस समय गांधी जी ने वापस ले लिया चौरी चौरा घटना के बाद में। तो उसके बाद में कहा जाता है कि दूसरा ये मानो अतिवादी क्रांतिकारी आतंकवादियों का चरण आ जाएगा उन्नीस सौ चौबीस से लेकर के इकतीस बत्तीस तक हम कह सकते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, उस समय गांधी जी ज़्यादा सक्रिय नहीं होंगे। उस समय उग्र विचारधारा के लोग जो ये कहेंगे ईंट का जवाब हमें पत्थर से देना है, अंग्रेज ऐसे भारत से नहीं जाएंगे, तो उस समय देखा जाता है कि अतिवादियों का द्वितीय चरण कहा जा सकता है, जो कि गांधी जी का ज़्यादा रोल नहीं रहेगा। तो पहले प्यारे विद्यार्थियों उस घटना के ऊपर ही हम चर्चा कर लेते हैं थोड़ी सी, बहुत ही महत्वपूर्ण है। कई बार संगत असंगत, बी मेल, सत्य असत्य, ये मानो कि कूट मिलाने में आ सकती है ऐसी घटनाएं, तो मैंने यहाँ संक्षेप में लिखी है महत्वपूर्ण घटनाएं उन्नीस सौ चौबीस से इकतीस तक की। जैसे कि उन्नीस सौ चौबीस की घटना और जो कि गांधी जी और सी आर दास समझौता हुआ था, गांधी जी और दास का समझौता हुआ था कि स्वराज पार्टी है वो कांग्रेस के साथ चुनाव लड़ सकती है, ये मानो उन्हें अनुमति मिल गई थी कांग्रेस के साथ चुनाव लड़ने की, मतदान करने की। तो ये गांधी दास समझौता कब हुआ प्यारे विद्यार्थियों, याद रखना उन्नीस सौ चौबीस में, ऐसी लाइन आ सकती है। उसके बाद में उन्नीस सौ चौबीस में ही केरल में वायकोम सत्याग्रह, ये भी कई बार पूछा हुआ है प्यारे विद्यार्थियों, गौर करना। उन्नीस सौ चौबीस पच्चीस में केरल के त्रावणकोर जो राज्य था, त्रावणकोर जो राज्य था वहां पर कहते हैं कि कांग्रेसी नेता टी के माधवन ने मंदिर में प्रवेश के लिए एक आंदोलन सत्याग्रह चलाया जिसका नाम वायकोम सत्याग्रह है। तो केरल की बात है ये, गौर करना, कब की, उन्नीस सौ चौबीस की है प्यारे विद्यार्थियों। उसके बाद में नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस काकोरी कांड, वेरी महत्वपूर्ण है, वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है प्यारे विद्यार्थियों, गौर करना। कहा जाता है कि नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस को उत्तर रेलवे के लखनऊ लखनऊ है उसके पास में सहारनपुर संभाग के काकोरी नामक स्थान पर आठ डाउन ट्रेन, ट्रेन का नाम क्या था, आठ डाउन ट्रेन पर डकैती डालकर सरकारी खजाने को लूट लिया गया था। एच आर ए जो संगठन था उसके द्वारा, Hindustan Republic Association H R A H R A के द्वारा लूटा गया था। और कहते हैं कि इस घटना को काकोरी कांड के नाम से जाना जाता है, प्रसिद्ध हुई थी। सरकार ने समूचे षड्यंत्र का पता कर उनतीस क्रांतिकारियों को गिरफ्तार किया, जिसमें राम प्रसाद बिस्मिल, असफलकुल्ला, रोशनलाल, राजेंद्र लहड़ी आदि पर मुकदमा चलाकर फांसी दे दी गई। कब? काकोरी जो ट्रेन की घटना हुई थी उसके बाद में माना जाता है। काकोरी कांड में हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के चंद्रशेखर आजाद को छोड़कर सभी सदस्यों की गिरफ्तारी से संगठन का अस्तित्व समाप्त सा हो गया था उस समय। ऐसा माना जाता है कि चंद्रशेखर आजाद के नेतृत्व में सितंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में, जिसका अब नाम बदल करके प्यारे विद्यार्थियों क्या कर दिया गया, अब उसका नाम कर दिया गया अरुण जेटली मैदान। फिरोज शाह कोटला मैदान में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना की गई थी। तो गौर करना, नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस काकोरी कांड की घटना। तीस अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठाईस सार्डर्स की लाहौर में हत्या। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, ध्यान रखना प्यारे विद्यार्थियों। जब साइमन कमीशन के विरोध के समय लालाजी पर लाठियों से प्रहार करवाने वाला सहायक पुलिस अधीक्षक सार्डन्स, उसको लाहौर में तीस अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठाईस को भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, राजगुरु द्वारा हत्या कर दी गई, हत्या कर दी गई थी उस समय। उसके बाद में आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस केंद्रीय विधानमंडल दिल्ली, केंद्रीय विधानमंडल पर बम फेंका गया था। बहुत ही महत्वपूर्ण घटना है प्यारे विद्यार्थियों। और इसमें कौन थे? दो सदस्य थे, H S R A, Hindustan Socialist Republic Association के। कौन कौन याद रखना, एक तो भगत सिंह और दूसरे थे बटुकेश्वर दत्त। दूसरे कौन थे? बटुकेश्वर दत्त। इन्होंने ये मानो कि उस समय बम फेंका था, जिसका उद्देश्य सरकार को डराना मात्र था, न कि लोगों को मारना था। ये मानो कि वो चाहते तो वहां से भाग भी सकते थे, लेकिन कहते हैं कि बम फेंकते समय ही पहली बार भगत सिंह ने इनकलाब जिंदाबाद का नारा भी दिया था। और कहते हैं कि इन दोनों को पकड़ करके लाहौर षड्यंत्र केस के तहत मुकदमा चलाया गया था। प्यारे विद्यार्थियों गौर करना, लाहौर षड्यंत्र केस। हम बात करें महत्वपूर्ण घटनाएं उन्नीस सौ चौबीस से इकतीस तक की, जो कि अतिवादियों का द्वितीय चरण कहा जा सकता है प्यारे विद्यार्थियों। इसी समय कहते हैं कि भूख हड़ताल पर बैठे जतिन दास की चौसठ दिन बाद तेरह सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को मृत्यु हो गई। ये भी महत्वपूर्ण है प्यारे विद्यार्थियों, गौर करना, तेरह सितंबर उन्नीस सौ उनतीस नोट करना। उसके बाद में कहा जाता है कि सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस को चंद्रशेखर आजाद ने अपने आप को इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में गोली मारी। बहुत ही महत्वपूर्ण, वेरी वेरी मोस्ट है प्यारे विद्यार्थियों, गौर करना अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि कहा जाता है कि एच एस आर ए के एकमात्र सदस्य चंद्रशेखर आजाद को काकोरी षड्यंत्र केस से ही पुलिस को चकमा दे रहे थे, मतलब भाग रहे थे वो। लाहौर षड्यंत्र केस से भी बच निकले थे, लेकिन सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ इकतीस को इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में पुलिस के साथ हुई मुठभेड़ में स्वयं को गोली मार करके और चंद्रशेखर आजाद ये मानो कि भारत के लिए आजाद हो गए, शहीद बन गए और अपने आप को गोली मार ली थी। तो कहने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण घटना है। उसके बाद में तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, गौर करना प्यारे विद्यार्थियों, जो उन्होंने फांसी पे जाते समय कहा था मेरा रंग दे बसंती चोला। कहते कि तीनों ने ही अंत में जब उनको पूछा गया अंतिम ख्वाहिश, तो तीनों गले मिलते हैं और लेनिन की जीवनी आत्मकथा पढ़ रहे होते हैं तीनों, और किताबों को छत की तरफ उछालते हुए गले मिले और कहा था कहा मेरा रंग दे बसंती चोला, और वो थी तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस। तीन फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस को साइमन कमीशन बंबई पहुंचा था। प्यारे विद्यार्थियों गौर करना। ग्यारह मई उन्नीस सौ अट्ठाईस को नेहरू समिति, नेहरू रिपोर्ट, ये भी महत्वपूर्ण है प्यारे विद्यार्थियों गौर करना, कई बार इसमें से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। नेहरू रिपोर्ट, नेहरू रिपोर्ट उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ अट्ठाईस कहा जाता है कि मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक सात सदस्यीय समिति की स्थापना की, जिसे भारत के संविधान के सिद्धांतों का निर्धारण करना था। मूल अधिकारों के ऊपर भी चर्चा की थी। याद रखना प्यारे विद्यार्थियों, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में स्थापित नेहरू समिति के अन्य सदस्य थे sir Tej Bahadur Sapru, Subhash Chandra Bose, M S Sardar, Mangal Singh, Ali Imam, G R Pradhan, Qureshi आदि। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता वाली समिति ने अट्ठाईस अगस्त उन्नीस सौ अट्ठाईस को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, जिसे नेहरू रिपोर्ट जिसे नेहरू रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है। भारत को डोमिनियन या अधिराज्य का दर्जा देने की सिफारिश की थी इसने। गौर करना प्यारे विद्यार्थियों, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये घटनाएं, तो जरूर तैयार करना ही है। उन्नीस सौ अट्ठाईस जिन्ना का चौदह सूत्रीय फार्मूला, ये मानो कि जब ये मानो नेहरू रिपोर्ट में जब मांगे रखी गई थी उस समय कहते हैं कि मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की सुविधा के लिए ये मानो जिन्ना ने चौदह सूत्रीय मांग पत्र भी जारी किया था, मांग पत्र भी जारी किया था। क्यों? क्योंकि मुस्लिम लीग के नेता मोहम्मद अली जिन्ना ने नेहरू रिपोर्ट में मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की सुविधा न दिए जाने के कारण मुसलमानों के चौदह मांगों की एक सूची जारी की थी। तो गौर करना कब की बात है, उन्नीस सौ अट्ठाईस। उसके बाद में ध्यान रखना उन्नीस सौ अट्ठाईस में ही बारदोली गुजरात सत्याग्रह, जो कि सरदार पटेल ने, क्योंकि वहां के जमींदारों ने किसानों के ऊपर लगाम लगान ज्यादा वसूल करने की बात सोची थी, तो उस समय सरदार पटेल के नेतृत्व में बारदोली में सत्याग्रह आंदोलन हुआ था उन्नीस सौ अट्ठाईस। महत्वपूर्ण है, कई बार ये मानो संगत असंगत मिलाने वाले में, कूट मिलाने वाले में ये डेट आ जाती है। बारदोली कहाँ? गुजरात में। तो प्यारे विद्यार्थियों ये महत्वपूर्ण घटनाएं जरूर याद रखना उन्नीस सौ चौबीस से इकतीस तक अति महत्वपूर्ण है ये घटनाएं, नोट कर लेना मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अति महत्वपूर्ण है। अब बात करते हैं गांधी जी ग्यारह सूत्री मांग, दांडी मार्च या यात्रा एवं सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस इकतीस। उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में सविनय अवज्ञा आंदोलन को प्रारंभ करने का निर्णय लिया गया और गांधी जी को ये कार्य सौंपा गया उस समय, क्योंकि देखा गया कि नेतृत्व कौन कर सकता है, तो गांधी जी ही कर सकते हैं। अब यहाँ पर गांधी जी वापस राष्ट्रीय आंदोलन में सक्रिय हो जाएंगे प्यारे विद्यार्थियों। लेकिन कहा जाता है कि लेकिन गांधी जी ने यह आंदोलन चालू करने से शुरू करने से पूर्व इरविन, जो भारत का उस समय गवर्नर जनरल कह दो या वाइसराय कह दो था, उसके सामने ग्यारह सूत्री मांग रखी थी, जिसमें प्रमुख मांगे इस प्रकार थी। तो गौर करना, उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर कांग्रेस अधिवेशन जो अपने आप में इतिहास में एक अमिट छाप रखता है, क्योंकि इस अधिवेशन की अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी और इसी में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी पहली बार कांग्रेस के द्वारा। उन्नीस सौ उनतीस लाहौर कांग्रेस अधिवेशन। दो तीन क्वेश्चन बनते हैं प्यारे विद्यार्थियों, पूर्ण स्वराज की मांग कब हुई, कहां हुई और किसने की? तो गौर करना उन्नीस सौ उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर कांग्रेस अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी और इसी में यह निर्णय लिया गया था कि अगले वर्ष छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को हम रावी नदी के तट पर तिरंगा भी फहराएंगे, पूर्ण स्वराज की मांग करते हुए। प्यारे विद्यार्थियों, आ रहा है क्या समझ में? हम बात कर रहे हैं भारत के राष्ट्रीय आंदोलन की महत्वपूर्ण घटनाएं। अब देखो गांधी जी की ग्यारह सूत्रीय मांग क्या रखी गई थी, उसमें प्रमुख मांगे इस प्रकार थी। सबसे पहले थी लगान में पचास प्रतिशत कटौती की जाए, लगान को कम किया जाए, पचास प्रतिशत कटौती करना। दूसरा, सैनिक व्यय, सैनिक जो खर्चा है उसमें भी पचास प्रतिशत कटौती की जाए। प्यारे विद्यार्थियों, ये मांग रखी गांधी जी ने। तीसरी थी सिविल सेवाओं के, जो कि अंग्रेज अधिकारी, अंग्रेज अफसर है ना सरकारी नौकरियों में, के वेतन को पचास प्रतिशत कटौती, पचास प्रतिशत कटौती, कटौती की बात हो रही है, गिरावट। राजनीतिक कैदियों की रिहाई, राजनीतिक कैदियों की, गौर करो प्यारे विद्यार्थियों, या आतंकवादियों का नाम नहीं लिया, उग्रवादी थे उनका नाम नहीं लिया, तभी तो गांधी जी की आलोचना की जाती है कि उन्होंने भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु की फांसी को नहीं रुकवाया, उनकी रिहाई की कोई बात ही नहीं की। यहाँ गांधी जी की बहुत ही आलोचना होती है, निंदा होती है। वो अलग अलग इतिहासकार बताते हैं, कुछ कहते हैं कि जानबूझ करके गांधी जी ने नहीं छुटवाया था आतंकवादियों को कि उनका बलिदान होने दो, याद करेगा भारत, जो कि अगर वो बाहर आएंगे तो खून खराबा, हिंसा फैलाएंगे तब। और कुछ कहते हैं कि गांधी जी भूल गए थे उस समय कि उनके तीन महान क्रांतिकारी भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु ये मानो कि लाहौर जेल में है। तो कहने का मतलब राजनीतिक कैदियों की रिहाई की मांग तो गांधी जी ने की थी। नशीली वस्तुओं के क्रय विक्रय पर प्रतिबंध की बात की, नमक कर को समाप्त करने की बात की कि नमक पर कर नहीं लगना चाहिए, पूर्ण शराबबंदी, मद निषेध की बात की, भारतीयों को आत्मरक्षार्थ हथियार रखने का लाइसेंस देने की बात की थी। वहीं गुप्तचर व्यवस्था समाप्त या सार्वजनिक नियंत्रण में हो ऐसी मांग भी की थी। विदेशी वस्त्रों तथा सामानों का आयात कम हो, जो विदेशी वस्त्र या सामान है उनका आयात कम करने की भी मांग रखी थी। और कहा अंतिम ग्यारहवीं रुपए का विनिमय दर एक शिलिंग चार पेंस चार पेंस के बराबर किया जाए। तो ये ग्यारह सूत्री मांग थी प्यारे विद्यार्थियों गांधी जी की। गांधी जी की ये मांग जो इरविन के सामने रखी गई थी, लेकिन कहा जाता है इन मांगों को नहीं माना गया इरविन के द्वारा। तो कहा जाता है कि गांधी जी अपनी ग्यारह सूत्री मांगों को न मनाने जाने पर कि इरविन नहीं मान रहा है, तो दो मार्च उन्नीस सौ तीस को इरविन को एक पत्र लिखा गांधी जी ने और कहा कि मैंने रोटी मांगी थी पर बदले में मुझे पत्थर मिले, इंतजार की घड़ियां समाप्त हुई। और उसके बाद में करेंगे दांडी मार्च और सविनय अवज्ञा आंदोलन। प्यारे विद्यार्थियों, आई कुछ बात समझ में? गांधी जी के ग्यारह सूत्रीय मांग कौन कौन सी थी, और उससे पहले हमने महत्वपूर्ण घटनाएं देखी थी उन्नीस सौ चौबीस से इकतीस, जो कि कूट मिलाने में बहुत बार एग्जामों में पूछी जाती है प्यारे विद्यार्थियों, तो उस पर जरूर गौर करना अति महत्वपूर्ण है, अति महत्वपूर्ण है, तो इसलिए इसको तो जरूर ध्यान में रखना है प्यारे विद्यार्थियों। अब देखो, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को गांधी जी ने दांडी या दांडी मार्च या यात्रा ऐतिहासिक नमक सत्याग्रह की शुरुआत की थी। बारह मार्च उन्नीस सौ तीस, ये तो जरूर याद रखना है प्यारे विद्यार्थियों, अति महत्वपूर्ण है। गांधी जी ने साबरमती आश्रम साबरमती आश्रम से अपने अठहत्तर अनुयायियों के साथ दांडी मार्च किया था। अठहत्तर अनुयायी और एक स्वयं खुद सहित कितने होंगे? उन्यासी होंगे, उन्यासी। ये क्वेश्चन भी प्यारे विद्यार्थियों कई बार पूछा हुआ है, कितने अनुयायी थे, तो गौर करना कितने अनुयायी होंगे? अठहत्तर अनुयायी होंगे। यह तीन सौ पिचासी किलोमीटर या दो सौ इकतालीस मील की यात्रा, दोनों याद रखना प्यारे विद्यार्थियों, जो चौबीस दिन चली थी। पांच अप्रैल उन्नीस सौ तीस को दांडी पहुंचे, जो कि नौसारी गुजरात में। इसका जो एक आंखों देखा हाल वर्णन करने वाला पत्रकार था अंग्रेज बेब मिलर। गौर करना प्यारे विद्यार्थियों, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जो कि आंखों देखा वर्णन करता है दांडी मार्च का, और वो पत्रकार कौन था? बेब मिलर। इस यात्रा में रामधुन का गायन पहली बार हुआ था। गौर करना प्यारे विद्यार्थियों, रामधुन का गायन पहली बार कब हुआ? दांडी मार्च में। ये रामधुन महाराष्ट्र के संगीतकार विष्णु पलुस्कर दिगंबर ने बनाई थी रामधुन। छह अप्रैल को गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा, अपने हाथों में से नमक बनाया था। नमक हाथों से बनाया था। नमक की खेती भी होती है समुद्र के पास में, ये मानो पानी को रोक करके खेत की तरह, ये मानो खेत में नमक बनाते, उसे नमक की खेती कहते हैं। तो ये पहली बार हुआ कि गांधी जी ने कानून तोड़ते हुए नमक बनाया। प्यारे विद्यार्थियों, नोट करना बहुत ही महत्वपूर्ण है कि गांधी जी ने पहली बार कानून कब तोड़ा, तो गौर करना छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को। यहीं से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई। प्यारे विद्यार्थियों गौर करना, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू हुआ? छह अप्रैल उन्नीस सौ तीस को शुरू हुआ था प्यारे विद्यार्थियों। उसके बाद में इसी आंदोलन में गांधी जी को मलंग बाबा के नाम से उत्तरी पश्चिमी सीमांत पर रहने वाले कबायलियों ने पुकारा था। क्या कहा था महात्मा गांधी को? मलंग बाबा, जो हम कहते हैं अब्दुल गफ्फार खान ने ये बात कही थी। गांधी जी को ये उपाधि कह दो, उपमा कह दो, संज्ञा दी थी। सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी की दांडी यात्रा, दांडी कह दो या दांडी एक ही बात है प्यारे विद्यार्थियों, यात्रा को नेपोलियन के पेरिस मार्च और मुसोलियन के रोम मार्च के समान बताया। तुलना की थी कि गांधी जी की जो दांडी यात्रा है वह नेपोलियन की पेरिस यात्रा और मुसोलियन की रोम यात्रा या मार्च थी उसके समान है। इस यात्रा को देख करके ही कहा जाता है कि तमिलनाडु में तो सी राजगोपालाचारी और वहीं पटना बिहार में राजेंद्र प्रसाद ने और उड़ीसा में गोपीचंद चौधरी ने यात्राएं की थी। गौर करना, जैसे गांधी जी ने की उसी प्रकार देश के अन्य हिस्सों में भी देश के अन्य हिस्सों में भी यात्राएं होने लगी थी, यात्राएं करने लगे थे। एक प्रकार से अलग अलग क्रांतिकारियों ने अलग अलग क्रांतिकारियों ने यात्राएं की थी। गौर करना प्यारे विद्यार्थियों, बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि देखा जाता है कि तमिलनाडु में गांधीवादी राजनेता सी राजगोपालाचारी ने तिरुचेनगोड आश्रम से त्रिचुरापल्ली के वेदारण्यम तक नमक यात्रा की थी। वहीं आप देखो उड़ीसा में नमक सत्याग्रह गोपचंद्र बंधु चौधरी ने नेतृत्व में बालासोर, कटक और पुरी में नमक आंदोलन चलाया गया था। उसी प्रकार अन्य क्षेत्रों में भी कहते कि पश्चिमोत्तर सीमांत प्रांत के मुसलमानों ने खान अब्दुल गफ्फार खान, जिसे सीमांत गांधी कहा जाता है, के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया था। नोट करना प्यारे विद्यार्थियों, खान अब्दुल गफ्फार खान जिसे सीमांत गांधी कहते हैं, जो इस आंदोलन में उत्तरी पश्चिमी भारत के साथ ये मानो दे रहे थे गांधी जी की, कि उन्होंने भी वहां से आंदोलन शुरू किया था। उसके बाद में कहते हैं इन्होंने खुदाई खिदमतगार संगठन बनाया, जिसे लाल कुर्ती संगठन कहते हैं। ये भी याद रखना मेरे प्यारे विद्यार्थियों, लाल कुर्ती संगठन कहाँ पे था? जो कि उत्तरी पश्चिमोत्तर, जो बलूचिस्तान, जो वर्तमान में पाकिस्तान का जो क्षेत्र ना, वहां पे ये मानो खान अब्दुल गफ्फार ने की थी, की स्थापना की थी। इसी प्रकार नागालैंड में गार्डिनेलियू ने भी सहयोग दिया था। बहुत ही महत्वपूर्ण है। तेरह वर्षीय युवा नागा महिला थी गार्डिनेलियू ने भी अपने नागा साथियों के साथ सविनय अवज्ञा आंदोलन को पूरा समर्थन दिया था। और कहते कालांतर में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने गार्डिनेलियू को रानी की उपाधि से सम्मानित भी किया था। कहने का सविनय अवज्ञा आंदोलन भारत के सभी क्षेत्रों में फैल गया था और इसमें सभी का सहयोग रहा, चाहे छोटे बच्चे से लेकर के वृद्ध व्यक्ति तक, महिला, नौजवान, वृद्ध, ये मानो प्रौढ़, सभी व्यक्तियों ने साथ दिया था गांधी जी का सविनय अवज्ञा आंदोलन में। सविनय के साथ हम अवज्ञा करते हैं, हम आपका साथ नहीं देंगे, आपकी आज्ञा को नहीं मानेंगे। उसके बाद में पांच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को गांधी इरविन समझौता हुआ। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है प्यारे विद्यार्थियों, गौर करना। पांच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को गांधी इरविन समझौता हुआ, जिसके तहत गांधी जी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने लंदन जाते हैं। द्वितीय, वैसे तीन हुए थे उन्नीस सौ तीस, इकतीस, बत्तीस में, जबकि गांधी जी अब वो दूसरे में जाएंगे एकमात्र कांग्रेस के प्रतिनिधि बन करके, एकमात्र कांग्रेस के प्रतिनिधि बन करके। और किसके तहत? गांधी इरविन समझौते के तहत। सरोजिनी नायडू ने गांधी व इरविन को दो महात्माओं की संज्ञा दी थी। इस समझौते में निम्न बातें हुई थी। क्या? एक तो पुलिस जो छीनी संपत्ति है वो वापस कर देगी, समुद्र किनारे बसे लोगों को नमक बनाने का हक होगा, आंदोलन रोक दिया जाएगा और बंद सत्याग्रही छोड़ दिए जाएंगे, लेकिन क्रांतिकारी नहीं, उग्रवादी नहीं। इस गांधी इरविन समझौते को कांग्रेस का जो कराची अधिवेशन होगा मार्च उन्नीस सौ इकतीस में अनुमोदित किया गया था। गौर करना, जिस समय लाहौर में भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु की फांसी की तैयारी हो रही थी, उसी समय कराची में कांग्रेस के अधिवेशन की तैयारियां चल रही थी प्यारे विद्यार्थियों। और कहा जाता है वहां की निराशा, कहने का द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में जब गांधी जी भाग लेकर के बीच में ही वापस आ जाते हैं, क्यों उनकी मांगों को, उनकी बातों को नहीं माना जाता है और निराश आ जाते हैं, निराश लौट आते हैं। और एक जनवरी उन्नीस सौ बत्तीस को गांधी जी ने द्वितीय सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया था। द्वितीय सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया। और उन्होंने कहा था वेलिंगटन को, जो उस समय गवर्नर जनरल वाइसराय थे, कि मुझे मिलना है इरविन से, तो उन्होंने कहा नहीं, इरविन यहाँ नहीं है, वो लंदन चले गए, कि हमारा समझौता हुआ। उन्होंने कहा आपका समझौता भी दफना दिया गया है, मृत हो गया, उस समझौते को हमें नहीं मानेंगे। तब गांधी जी ने द्वितीय सविनय अवज्ञा आंदोलन किया था एक जनवरी उन्नीस सौ बत्तीस को। प्यारे विद्यार्थियों, गौर करना बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। उसके बाद में पूना पैक्ट या समझौता छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। गांधी जी और भीमराव अंबेडकर के बीच हुआ था, दलितों को लेकर के, जो दलित थे, पिछड़े लोग थे, उनको लेकर के। और ये मानो कि पूना समझौता, पूना पैक्ट, जो कि सांप्रदायिक पंचांत की जो घटना, कहते हैं कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री रेमजे मैकडोनाल्ड ने सोलह अगस्त उन्नीस सौ बत्तीस, गौर करना प्यारे विद्यार्थियों, नोट करो, सोलह अगस्त उन्नीस सौ बत्तीस को विभिन्न संप्रदायों के प्रतिनिधियों के विषय पर एक पंचांग जारी किया, जिसे सांप्रदायिक पंचांग, कम्युनल अवार्ड कहा गया। उसके बाद में कहते हैं भीमराव अंबेडकर ने गांधी जी के सामने ये प्रस्ताव रखा कि दलितों को पृथक चुनाव क्षेत्र की सुविधा प्रदान की जाए, लेकिन गांधी जी ने मना कर दिया कि नहीं, ये मांग आपकी सही नहीं है, क्योंकि जो दलित हैं, जो पिछड़े लोग हैं, वो एक प्रकार से हिंदुओं के ही अभिन्न अंग है। और उस समय ही कहते हैं पिछड़े लोगों को, दलित लोगों को गांधी जी ने हरिजन शब्द से संबोधित किया था। ये तो हरि के जन हैं, भगवान के जन हैं एक प्रकार से। लेकिन कहते हैं कि उस समय जो गांधी जी बीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस को आमरण अनशन शुरू कर देते हैं, आमरण अनशन पर शुरू कर देते हैं, बैठ जाते हैं, तो उसके बाद में कहते हैं कि मदन मोहन मालवीय, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पुरुषोत्तम दास, सी राजगोपालाचारी आदि के प्रयत्नों से गांधी जी के उपवास के पांच दिन बाद छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस को गांधी जी और दलित नेता अंबेडकर के बीच पूना समझौता, पूना पैक्ट जिसको कहा जाता है, हुआ था। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। पूना पैक्ट के अनुसार दलितों के लिए पृथक निर्वाचन व्यवस्था समाप्त कर दी गई तथा विभिन्न प्रांतीय विधानमंडलों में दलित वर्ग के लिए एक सौ अड़तालीस सीटें आरक्षित की गई। दूसरे केंद्रीय विधानमंडल में अठारह प्रतिशत सीटें दलित वर्ग के लिए आरक्षित कर दी गई थी। प्यारे विद्यार्थियों, गौर करना अति महत्वपूर्ण है। सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस में गांधी जी ने हरिजन कल्याण हेतु अखिल भारतीय छुआछूत विरोधी लीग की स्थापना की तथा हरिजन नामक साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन भी किया था। तो वेरी वेरी मोस्ट है प्यारे विद्यार्थियों। इसके बाद की जो घटनाएं हैं, जैसे कि व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ चालीस और उसके बाद में भारत छोड़ो आंदोलन अगस्त उन्नीस सौ बयालीस, इसके ऊपर बात करेंगे हम अगले वीडियो में। प्यारे विद्यार्थियों, मिलते हैं अगली क्लास में, जो कि आज हमने बात की दांडी मार्च की, गांधी इरविन समझौते की, पूना पैक्ट पूना समझौते की, और उसके बाद में ग्यारह सूत्रीय मांग की, और उसके बाद में महत्वपूर्ण घटनाएं सबसे पहले हमने देखी थी। प्यारे विद्यार्थियों, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है आज की क्लास, इसे जरूर नोट करना। एग्जाम में बहुत बार इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, समझ में तो आ गया होगा ना?
हो सकता है आपकी शिकायत होगी, सर आपने थोड़े छोटे लिखे हैं, लेकिन क्या करूं विद्यार्थियों, टॉपिक ही कुछ बड़ा है, तो मैं चाहता हूं इसको जल्दी से जल्दी समेटा जाए, अच्छी प्रकार से आपको समझाया जाए। हो सकता है मेरे बोलने की स्पीड भी थोड़ी तेज होगी प्यारे विद्यार्थियों, लेकिन आपको इस पे जरूर गौर करना है। अच्छी प्रकार से इस वीडियो को देखा है, सुना है, अगर एक बार समझ में नहीं आया तो दोबारा बार बार देख करके इसको क्लियर जरूर करना मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अति महत्वपूर्ण है। ग्यारह सूत्री मांग, दांडी मार्च, सविनय अवज्ञा आंदोलन, गांधी इरविन समझौता जिसे दिल्ली समझौता भी कहते हैं, और पूना पैक्ट या पूना समझौता गांधी जी और अंबेडकर के बीच हुआ, अति महत्वपूर्ण है प्यारे विद्यार्थियों। इसके बाद एक क्लास और बनाएंगे जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की अंतिम क्लास होगी। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, बने रहिए मेरे साथ, मेरे चैनल के साथ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, प्रेम से मस्त रहिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों। जो आपने अपना कीमती समय निकाल करके ये क्लास देखी है, सुनी है, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार है। और इसी के साथ धन्यवाद प्यारे विद्यार्थियों, मेरे दोस्तों और युवा साथियों।